CLASS8TH EX2.2 का क्वेश्चन नंबर 8। इस क्वेश्चन में कहता है three consecutive integer are such that when they are taken in increasing order and multiplied by 2, 3 and 4 respectively, they add up to 74. Find these number. तो आपने कंसेक्यूटिव इंटीजर के बारे में क्वेश्चन नंबर 6 में पढ़ा था। कंसेक्यूटिव इंटीजर के बारे में दोबारा मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप एक इंटीजर लेट करते हो x, उसका अगला जो होगा x plus one हो जाएगा और x plus one का भी अगला क्या हो जाएगा x plus two. तो यहाँ पे अगर हम इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लें तो ये सबसे छोटा, ये उससे बड़ा और ये सबसे बड़ा। इंक्रीजिंग ऑर्डर में लेने के बाद सबसे छोटे को 2 से मल्टीप्लाई करना है, फिर उससे बड़े को 3 से मल्टीप्लाई करना है और जो सबसे बड़ा उसको 4 से मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने के बाद सबको हमने क्या करना है, ऐड भी कर देना है। ऐड करके उसने दिया हुआ हमें कि ऐड करके क्या आएगा, 74 आएगा। तो आपको जो इंटीजर आपने लेट किए थे वो फाइंड आउट करने हैं। तो सोल्यूशन तो हम लिखेंगे, पहले लेट कर लेते हैं। लेट 3 कंसेक्यूटिव इंटीजर्स आर, वो कौन कौन से, एक x आ गया, फिर एक x plus one आ गया और फिर x plus two आ गया। By given condition, given condition में देखो क्या करना है, by given condition increasing order में लेना है और सबसे छोटे को 2 से मल्टीप्लाई कर दो। सबसे छोटा क्या था x, उसको 2 से मल्टीप्लाई किया, उसमें ऐड करना है जो अगला बड़ा था ना उसको 3 से मल्टीप्लाई करना है और उसको भी प्लस कर देना है। ऐसे ही जो सबसे बड़ा था उसको 4 से मल्टीप्लाई करना है और उसको भी क्या करना है, प्लस कर देना है। तो ऐड करके हमें दिया हुआ कि 74 है। ये सबसे छोटा 2 से मल्टीप्लाई किया, उससे बड़ा 3 से मल्टीप्लाई किया, सबसे बड़ा 4 से मल्टीप्लाई किया और फिर हमने तीनों को क्या कर दिया, प्लस कर दिया। तो एडअप होके कितना, 74। अब इसको सॉल्व करेंगे हम, ये आ गया टू एक्स, तीन को अंदर मल्टीप्लाई कर लो, थ्री एक्स और थ्री वन ज़ा थ्री प्लस फोर को अंदर मल्टीप्लाई करो, फोर एक्स, फोर टू ज़ा एट इक्वल टू seventy four. Like term solve करनी है, ये देखो एक्स वाली सॉल्व कर लो, कितना हो गया, तीन दो पाँच, पाँच और चार कितना हो गया, नाइन एक्स ये आ गया, और ये दो अलग से सॉल्व हो जाएंगे। एट प्लस थ्री कितना हो गया, eleven equal to seventy four. Nine x eleven को सेवेंटी फोर के पास ले जाना है, तो जो इलेवन था वो प्लस का था, तो सेवेंटी फोर के पास जाके ये क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, तो माइनस भी कर दो। नाइन एक्स किसके बराबर आ गया फिर, सिक्सटी थ्री के बराबर आ गया। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो, नाइन सिक्सटी थ्री को डिवाइड करेगा, कैंसिल होता तो कर दो, नाइन वन ज़ा नाइन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन। तो आपके जो रिक्वायर्ड इंटीजर थे वो क्या आ गया, एक आ गया सेवन आ गया, दूसरा एक बढ़ा दो एट आ गया, और उसके बाद आगे क्या आ गया, सेवन में प्लस टू किया तो कितना आ गया, नाइन आ गया। तो देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर्स क्या क्या आया, एक सेवन आया, फिर सेवन प्लस वन कितना आ गया, एट आ गया, और सेवन प्लस टू कितना आ गया, नाइन आ गया। ठीक है, अब आप ये जानना चाहते हो कि हमारा आंसर ठीक है गलत है, तो वो भी चेक हो सकता है। ये देखो सेवन लिया, सेवन को किससे मल्टीप्लाई करना था, टू के साथ, फोर्टीन। एट को किससे मल्टीप्लाई करना था, थ्री के साथ, कंडीशन के मुताबिक मैं बोल रहा हूँ, ट्वेंटी फोर आ गया। और नाइन को किससे मल्टीप्लाई करना था, फोर के साथ, थर्टी सिक्स आ गया। ऐड होने के बाद ये सेवेंटी फोर आना चाहिए, देख लो सिक्स प्लस फोर कितना हो गया, टेन प्लस फोर कितना हो गया, फोर्टीन, वन आ गया कैरी, तीन दो पाँच छः और एक ये सात, ये देखो सेवेंटी फोर एड अप होके आना चाहिए था, तो वो कंडीशन जो है सेटिस्फाई हो रही है। तो ये क्वेश्चन नंबर एट था, इसको ध्यान से आपने समझना और फिर समझ के अपनी कॉपियों पे भी नोट कर लेना। Thank you.